तो अगर आपका भी 5G jio 5G अचानक से काम करना बंद कर गया है और आपका 4G net खत्म हो रहा है तो उसे आप किस तरीके से सही करोगे एंड ये क्या प्रॉब्लम है, कैसे सही होगा, सब कुछ हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो ये होने वाली है। सो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो है काफ़ी लोगों का जो इंटरनेट है वो अचानक से गायब हो रहा है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर जैसे मेरा अभी 5G चल रहा है, लेकिन काफ़ी लोगों का दोस्तों यहाँ 5G के जगह 4G हो जा रहा है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम क्या है एंड दोस्तों उनका जो है नेटवर्क जो है वो डेढ़ जीबी जो मिलता है या फिर जो उनका पोस्ट पेड जिनका है उनको जो मिलता है दोस्तों वो ख़त्म हो जा रहा है। तो वो प्रॉब्लम हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। एंड ये प्रॉब्लम क्या है, कैसा है, कब तक रहेगा, कहीं ऐसा तो नहीं दोस्तों कि जो हमारा 5G जो प्लस है उसका अब एबिलिटी खत्म हो चुका है। सब कुछ बात करेंगे हम इस वीडियो में, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि हम ऐसी वीडियोस हमेशा लेकर आते रहते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर नीचे जाना है एंड दोस्तों यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर सेटिंग में चले जाना है, ठीक है। सेटिंग में आप जैसे ही जाओगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको ऑप्शन मिलेगा दोस्तों SIM card and mobile networks का, ठीक है। तो आपको SIM card and mobile networks पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर आपके सिम का। तो उसके बाद जिस भी सिम से दोस्तों आप यहाँ पे इंटरनेट चला रहे हो, जैसे यहाँ पर मैं अपना पहला वाला सिम से चला रहा हूँ या दूसरे वाले सिम से चला रहा हूँ, उसे मैं सिलेक्ट करूंगा। उसके बाद दोस्तों इसे सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बहुत सारे नेम्स मिलेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों एक्सेस पॉइंट नेम में जाना है, आपको देख सकते हो यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको जो है जियो नेट सर्च करके या फिर खोज के आपको कर लेना है, ठीक है। यहाँ से मैं जाता हूँ नीचे एंड दोस्तों यहाँ पर जो है आप जियो नेट कर लेना, ठीक है। यहाँ से मेरा डायरेक्ट किया हुआ है, काफ़ी लोगों का नहीं किया हुआ रहता है तो आप वो भी कर सकते हो, ठीक है। या फिर एपीएन का भी आप कर सकते हो, तो यहाँ से ओके कर दोगे तो आपका हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं कर दूंगा तो देख सकते हो 5G प्लस तो मेरा भी चल ही रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है अगर आपका न्यू एपीएन अगर आप सेट करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो। इसके, इसको करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, प्रिफर्ड नेटवर्क टाइप्स का ऑप्शन मिलता है, सभी के फ़ोनों में मिल जाएगा, तो इस पर आपको चले जाना है। जैसे आप इस पर जाओगे दोस्तों तो यहाँ पर जो है काफ़ी लोगों का प्रीफर 5G और प्रीफर LTE के जगह दोस्तों यहाँ पर 3G, 2G और यहाँ पर कुछ और ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, कस्टम का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर प्रीफर LTE या प्रीफर 3G, 4G इस तरह का ऑप्शन होगा, तो आपको प्रीफर 5G कर देना है, ठीक है। उसके बाद जैसे आप प्रीफर 5G करोगे दोस्तों आपका इंटरनेट जो है वो चेंज होकर 5G प्लस में आ जाएगा। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको बस ये कर लेना है, आपका जो प्रॉब्लम है वो 99% सॉल्व हो जाएगा। फिर भी अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता दोस्तों तो आप एक बार अपने आसपास का नेटवर्क चेक कर लीजिएगा, काफ़ी बार ये प्रॉब्लम नेटवर्क के कारण भी आती है। सो होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ ऐसे कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद जय भारत।